कन्नौज का इत्र उद्द्योग आज बड़ी-बड़ी उचाईयों को छू रहा है। ऐसे में कन्नौज में मौसम के हिसाब से भी इत्र तयार किये जाते हैं। जिसमें सर्दियों के खास इत्र ऐसे होते हैं जो कि शरीर को अंदुरूनी गर्महाट देते हैं। ऐसे में इन इ इत्र का प्रयोक आज भी लोग खाने की चीजों में किया करते हैं। सर्दियों के मौसम में ये इत्र की खुश्बुएं अपने आप में ही खास है। खुश्बु के एहसास के साथ-साथ ये सभी इत्र गर्माहट का भी एहसास देते हैं, जिससे ये सुगंद के साथ शरीर के लिए भी लाबदायक है। हमारा इत्र का यो काम है बहुत पुराना है और हमने इत्र को मदर देखते हुए पर्फ्यू मनाई हुए हैं एक जो की बहुत युर्लाश्टिंग के हैं और बहुत ऊंदा है इसकी फ्रेट जो है बहुत ही स्ट्रांग है और इसमें आपकीरी खाविया है इसमें आपकी खुछूर्ट रहेगी और विल्कुल माइड रहती है लास्टिंग मीनिममम दो दिन राएगी इसकी और व्लाहां बहुत बहुत प्यारी बढ़ाने इसका इस प्ले करें डिरता है पांचो रुपय का पीस चालिस से मिल का पीस है आइसे रोगत रोज लगाएंगे चलेगा मैंना वर कम से कम दूसरा अइटम हमारा है ब्लेक उद्ट इसमें लास्टिंग इसकी बहुत ही इस्ट्रॉंग है चार दिल चलता है कम से कम और इसमें हम लोगों ने उद्ट का इस्तेमाल किया हुआ है इसे प्यूर रूद पड़ा हुए आपका इसकी जो जो इसकी स्मेल है बिल्कुल यह बनेता है जढ़ी होटी है हमारा आटम किसवें लॉंग है यह जाइव जाइत्री है केसर पंती है बहुत से आइटम बढते हैं जो हम लोग गरम असलम दालते हैं जो हम लोग्य ला कुराते हैं इसके बनता हुए टुद बम la tog इसमें बिल्कुल कि इसमेल आते है और ग प्रवाइब करता है इसमें आप सममा लगा सकते हैं बाकी आइटम तो मेंस के हैं डिमांड बहुत है इसकी इस टाइम पर अब बढ़ी रही दिन पर दिन इसकी लैस्टिंग आप इस बाड़ेगी इसकी देवांड बढ़ेगी मर्केट वाड़ेगी यह देहन लोगुद है य इसकी बढ़ा अच्छा आइटम है और इसकी खुश्बुल से देवाइब कम से कम 24 गंते तो है और जादा भी रुक जाती और परफ्यूम है दूसरी बात यह है कि इसकी उलान बहुत अच्छी यह यह बिलेक फुद इसके खुश्बु को अच्छी है बहुत अच्छी खु से कम दो दिन लास्टिंग है और यह तीसरा आइटम में शमामा भी बड़ा अच्छा आइटम इसमें भी बड़ा सुटनेस होती है और यह गरम आइटम गरम जड़ी बूतियां पहाडी आपके में पैदा होती हुँ वह यह डाल करके पगाई आती इसमें उससे यह बनता है ब इसके सूंगने से जुकाम पर बहुत बड़ा फरक पड़ता है नाग बाई रही तो रुख जाती है यह खास बात होती है इसमें इतना गरम आइटम होता है और यह टुबाय को उद इसके भी बहुत अच्छी खुश्बू है बहुत अच्छी थोड़ी सी जली टाइप की थ अच्छी